अच्छे तरीके से स्मार्ट पे आच्छे को सॉल्व करेंगी तो यहां मैंने जो अंसर किया है उसके मांतिम से मैं आपको को सॉल्व कराऊंगा तो अच्छे से हम लोग करते हैं उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं अगर आप हमारे online courses में admission लेना चाहते हैं तो आप इस number पर हमें call कर सकते हैं या आप हमें message कर सकते हैं current में हम लोग का बैच चल रहा है जिसमें साथ दिनों में आपकी पूरी टैयारी कराई जा सकती है तो इसको आप जोईन कर सकते हैं इस से कॉल करके वर्ट्सक्राइब करके यह पूछụसिफ के साथ दर्ड़ कुछ फेड़ा को सब्सक्राइब ना पूछ करके को सिंख समय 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 लेकिन तुन संतेंदर्च नहीं थे इस लिए को लेकिन कौन है तो आप ही जर्नल मनुद मुधंद नर्वने जी हैं और आगर ये कव 쪽by advocate जर्नल मनुद नर्वने जी है और ये सन संच्धी प्रसाद जी है i यह भी करन से ही था टॉन ट्राफिक इंडेक्स से 2019 के कौन सब्से ज़्यादा ट्राफिक गेंड करता है तो यह अपने इंडिया की इंडिया की सिटी है और यह बैंगरूरू को हमारे देश के एक इलेक्ट्रानिक राजधानी के रूपमें भी जाना जाता है क्योंकि यहां प सबसे ज्यादा साथ चर्टा दर वह भी केंडर सासित प्रदेश के पूछ रहा है केंडर सासित प्रदेश के बारे में तो यहां पर था लच्छदीब लच्छदीब की राजधानी पूछेगा तो क्या हो जाएगी कवरती क्या हो जाएगी कवरती इसकी राजधानी है और इसका पर अभी जो प्रिजन सेनारियों में हम देखेंगे अनि करन्ट अफेर्स में हम देखेंगे तो एंटी गुंडा लॉग और भी कई सारे लॉग यहां पर है तो लच्छदीप सबसे आदा क्या है लिट्रेट है यहां पर साथ-छर्दा-दर सबसे आदा है इसकी सब्क्राइब देख सकते हैं यहां पर ये छोटे चोटे आपको दीप दिखेंगे आप मैट भी अपने देखा होगा लोट मिख्राफ करिदेट नो य। यह चलती है तो यह कहां पर है वह सही तीर आपया या कि यह समूद्र में या किसी नदी से नती रखेसा क्या? रहा है पहला आपर में प्रूलिट नती है इस इसमें होकर गुजरने वाला पूछा गया है क्योंकि अभी इसका एक ही फेस कंप्लीट हुआ है इसलिए इसके बारे में आपको यह इतना याद रखना है इस देखते हैं इसलिए मैं इसको एक्स्प्रेइन नहीं कर रहा हूं इसमें इसमें देखे हमको इन दोनों आकृतियों में ढूंड करके इस आकृति में यह जहाँ है यहाँ पर क्या आएगा तो चलिए देखते हैं आठ माइनस किया है, तो 14 आ गया है, ऐसे ही हम यहां भी कर देंगे, जब हम 15 से 5 माइनस करेंगे, तो यहां पर क्या जाएगा, दस आ जाएगा, अगर यह भी नहीं लग रहा है आपके एक्जाम में, तो दूसरा आप कहां से कर सकते हैं, दूसरा आप यहां से भी कर सकते हैं, सकते हैं यहां से कर सकते हैं वहीं यहां Kan stopping लोग एप में वहां すे कर सकते हैं जब च्शा और्छा ओर आठ को एड करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 4 wife our तो आप लोग अच्छे से प्रेक्टिस कीजिए अभी देखिए 2011 की जंगरणा से एक कोश्चन आया था दूसरा कोश्चन भी आपको में गया यह कोश्चन में पहले वीडियो में करा भी चुका हूं लेकिन मैं आपको फिर से करा रहा हूं तो सेंसर्स जो है यहां अच्छे स पड़के जाएगा 2011 की जंगरणा सब्सक्राइब कोश्चन में और पूछा था कि descending order in terms of their population population के हिसाब से तो सबस्ज़यादा पॉपलेशन किसी ती उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश सबस्यादा उत्तरप्रदेश परेस उसके बाद महारास्त हम इसु कर सकते हो इसके इसका क्रिवह इंदर्प्रभ करे 흥े वीडियो में देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाके सारी वीडियो के देख सकते हो तीसरा कोशन आया नोट कीजे इसको 2011 की जंगर्णा से तीन कोश्चन्स आए अभी तक कितने तीन कोश्चन्स तो आप समझ सकते हैं कितना जनसंख्या सबसे कम है सिक्किम को लोग और यहां बोलते हैं यहां पर करती हैं यह फालिक्त करते हैं कि यह आपको क्लियर हुआ होगा इसको जादा करने के भी जड़त नहीं है अब यह देखें नेक्स्ट कोशन आ गया आपका वर्ग चित्र में यह है और इधर भी चार ही है आप देखेंगे दो चार ही है और सेमेंट्रिकल थायनी एक ही तरीके से हैं जितने भी हैं तो यहां पर हम क्या करेंगे यह जो भी रौ है इनका वर्ग करके हम लोग जोड़ देंगे तो हमें आपकतियों का पता चल जाएगा जैसे एक कवर्क ए यहां पर दोगे तो आप यहां को तभी लगाना है जब आकर्ती सिमेंट्रिकल यानि नियमित हो जैसे इधर भी चार है और वर्ग पूछा गया हो ऐसी आखरती अगर आपको दिखेगी तो यह ट्रिक लगाना है आपको इसका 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 वर्ग करके जोड़ देना है तो आपका आउसर आ जाएगा यह वोप यह question आपने अच्छे से समझा होगा next question देखते हैं next question budget से था तो अभी जो current में budget है वो आप पढ़िए यह question आपकी किसी काम की नहीं है तो budget जो था यह आप budget अभी जो current में निकला है वो पढ़िए उससे question आएगा इससे नहीं आएगा next question है the product of .756 and .025 is इसका गोड़न फाल पूछा गया है बहुत easy question है एक साब सकते हैं हम लोग तो इसका चलिए हम लोग करते हैं 756 यहां पर देखें यहां पर दसमलो जो है यह तीन अंख है तो यहां पर हम लोग नीचे क्या लिख सकते हैं इसको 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 गुड़ा करके निकाल सकते हैं लेकिन ऐसे लिख लेंगे तो हमें ज्यादा आसानी होगे काटने में इसको तो यहां पर देखेंगे चीज से चार बार जाएगा चालिस आजाएगा फिर हम चार से काटते हैं चार से काटेंगे तो कितना अंसर आजाएगा यहां प्राप्थवा अभी तक हमको प्राप्थवा 189 अपान तो जब हम यह 10,000 नहीं यहां पे 10,000 तो इधर दसम्रों लगेगा चार अस्थानों पे यानि हमको एक जीरो और बढ़ाना पड़ेगा यहां पर आगे फिर हम दसम्रों लगाएंगे तो यह हो जाएगा हमारा तो नीचे जितने जीरो होते हैं और इधर से उतने ही अस्थानों पर दसन्रों लगते हैं तो यह हमारा अंसर हो जाएगा 0189 यह हमारा अंसर हो जाएगा यह प्रक्राशन आपको समझ में आए नेक्ट्ट कॉस्चन देखते हैं था क्योंकि के तloe बात की गई थी उन्होंने सबसे पहले इस इंडेक्स को दिया था तो यह इंडेक्स आप से नहीं पूछा जाएगा क्योंकि यह करंड में था तो जो करंड में समय इंडेक्स बहुत ही ज्यादा यह पूछा जाएगा मेरी इसाब से लेकिन पूछा भी जा सकता है तो आप लोग ध्यान से रखेगा क्योंकि यह करंड अफियर का पूछा गया लिए तो आप लोग यह याद रखेगा नेक्स्ट को देखते हैं पूरंद्र इंबेधिग लिट्रेचर सब का अर्थ किलोना सबसे exposed सबसे महतपुर रहत पूरंथन अगर आप से पूछेगा रिग बेद में सबस्यादा मंत किस के लिए समर्पित हैं तो वह इंद्र भगवान के लिए थे तो चलिए हम लोग देखते हैं बैदिक लिट्रेचर के बारे में यह कुश्चन थोड़ा कि 228 सूप्ति यह दस मंदल में 252 सूप्ति है और दस मंदल में कौन सा मंदल आप हली बहुत जयदा इप्माटेंट है आपके लिए तीसरा मंदल बहुत जादा इंप्माटन है यह थे मंदल में क्या है घयत्री मन्थ है क्या है गायत्री मंत्र है आपके तीसरे मंस्या मैं शंफशना मैं कि दो आपको लिए खिलिए को उसके बाद का सामवेद सामवेद है जर्नली संगीत से रिलेटेड अथरवेद मैं आपको बता रहा हूं नोट कर लीजिए नहीं मैं लिख भी दूँगा अथरवेद जो है आपका डिसीज यानि जो भी रोग निवारण है जादू इनसे आपका संबन्दित है उसके बाद कौन सा इक बेद हमें अथरवेद में ही देखने को मिली सामवेद सामवेद में संगीत से रिलेटेड चीज़े हैं संगीत में हमारी संगीत से रिलेटेड है उसके बाद बच गया हमारा यजूरवेद कर्म कान्द यजूरवेद में चारू कौन है रिख्वेद निषग कहा गया है उके कह काह गया इसमें 10 मंदल 128 सूथी हैं तीसरा मंदल जो है उससे गैतरी मंत्र लिया गया है तो यह बैदिक लिट्रेचर में बेथ थे आव उपनिशदों के बारे में जानते हैं हम लोग इसको मिटा देता हूं है इधर जान लेते हैं हम लोग उपनिशद उपनिशद जो है वह 108 उपनिशद है कितने हैं सबसे इंपॉर्टेंट कौन है आपके लिए मुंडिको उपनिशद क्योंकि वहीं से हमारा सत्य में जैते जो स्लोगन है हमारा वो लिया गया है तो आई वोप यह उपनिशद में भी लिए पूरान कितने हैं पूरान है आपके 8 अब पूरान कौन सा है मत से पूरान तो यह थी बैदिक लिट्रेचर जिसको आपको इसको इसको इसकिप नहीं कर सकते यह में ने आपको बताया अच्छे से एक्स्प्लेंगर करके नेश्प्स देखते हैं कुई इंडिया उसके बाद इसके बाद क्या हुआ यह समने आपको अच्छे से एक्स्प्लेंड किया है तो यह आप फ़र्ट वीडियो देख सकते हैं इसका अमसोर हो जाएगा क्रिफ्स मिसन मैं आपको जर्नल इंफ्रमेशन नहीं हम देदा हूं और भी मैंने इसको अच्छे से एक्स्प्ल के लिए क्यों आया था क्योंकि उस समय जो है एक विश्युद्ध जैसे स्थिति बनी हुई थी तो भारतियों का सपोर्ट चाहिए था तो अंग्रेजों में क्लिमेंट एट्ली थी उस समय था मौहा का प्रधानमंत्री उसने भेजा था क्रिप्समिशन को भारत की जाओ भारत इसको महत्मा गादी ने कहा और डूपते हुए बैंक आउट तरती थी चेक जवाहल लाल नहिरु ने कहा यानि पोस्ट डेटेट चेक और पोस्ट डेटेट चेक ऑप इंसॉल्वेंट बैंक दोनों आप कथन याद रखिए यह महत्मा गांदी जी ने कहा था दूसरा किस न पूछा गया था यह बहुत ही फेमस से नासा अमेरिका की तो नासा के समय प्रोग्राम्स हैं यह सारी आपको याद रखनी इसको भी याद रख सकते हैं क्योंकि फिर से पूछा जा सकता है पंच वह संगी स्टेडी के लिए लांच किया गया है के बारे में हम लोग देखते हैं तो सब्सक्राइब की एज कितनी है थर्टीन पॉइंट सेवन बिलियन येर्ज इसी साल कोशन पुछा गया था आगे मैं आपको इस्प्लेंड करूंगा कि सूर को उर्जा कैसे प्राफ्थ होती है इसको नुक्लियर फिजन भी बोलते हैं क्या बोलते हैं आप लोग याद रखेंगे नुक्लियर फिजन ना कि फ्रुजन दोनों वर्ड बहुत ही कन्फ्यू सबसे बाहरी उपर थे उसको हम लोग कोरोना बोलते हैं सूर के यह पूछा जा सकता है क्योंकि कोविट का सिच्वेशन चलना है तो यह आपको भी जाना जाएं नेक्स देखते हैं सूर के बारे में इधर देखिए एक सिच्वेशन होती है सूर और पृतिवी के बीश में जो बहुत ही जादा पूची जाती है यह देखिए यह मां लीजे एक सन है यह हमारी पृतिवी है एक पूजीशन हमारे अर्थ की यानि पृतिवी की यहां पर है एक पूजीशन हमारे पृतिवी की यहां पर है अगर सन से जब हमारी पृतिवी सबसे नजदीक रहेगी सब सबसे दूर है कि ये जो situation है ये पयरी helium कहते हैं यानि रगता हैं कब होता है ये तीन जन्री कि या पाया कि है और जब सबसे आगा दूर रहता है तो इसको हम लोग हम्हें capable हिंग यानि ही इंदी में जे मैं अप सफाल और यह कब होता है तो तीन को यह वबो द596 वह बना हैan करका सकती हैं में यह जूलाइगा प्रिण्ष संसे सब्विक ज्यादा दूर्ट तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग अपसवर बोलेंगे और जब सबसे जादा करीब होगी तो उसको लोग उपसवर बोलेंगे परहिलियम और एपी हीलियम यह जो सिच्विशन बहुत ही ज्यादा पूछी जाते हैं इतना जादा इंपोर्टन था यह सारी चीज बहुत ही इंपोर्टन थी यह पूछी जाती है यह क्लियर हो गया नेक्स देखते हैं लोग नेक्स वूण उसका से अंसर जाएगा कार्बोहाइडर्ट कार्बोहाइडर्ट जो है एक फ्यूल की तरह काम करता है बॉड़ी को ड्र क्या दहीं कि कार्बोहाइडडर्ट कार्बोहाइडर्ट यह उसकिते हैं लोग इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइडर इनस्टेंट एनर्जी प्रोवाइडर यानि यह तोरी तुरजा हम लोगों को देखता है हम अगर एक ग्राम कार्बोहाइडर्ड का उप्भोग करेंगे तो हमको 4.3 किलो कैलोरी उर्जा प्राफ्थ होगी लेकिन अगर यहीं कार्बोहाइडर्ड ज्यादा देने के मामले में फैट हैं तो इसको किसी और वीडियो में अच्छे से एक्स्प्लें करके आपको पढ़ाया जाएगा है इसके बारे में जो भी नुट्रियंस है यहां पे आपको सिफ इतना जादा जरूरी है इंस्टेंट अनरजी प्रोव में हमको यह गोर्जा देता है तो इतना आपको जालना जरूरी था यह आप यहां जानी है और भी किसी दिन आपको नुट्रेंस पे एक अच्छा सा वीडियो मिलेगा जिसमें आप लोग को इस सारी चीजे बताई जाए नहीं यह है रिजनिंग का कोश्टन में इसमें हमें इन दोनों में chronology ढूर करके इस question का on plastic देना है यहां पर यहां पर वह सभी को क्या कर देंगे अगर देंगे इसमें सभी चीजों को जोड देंगे नेस्ट हम लोग कोशन देखते हैं नेस्ट कोशन है यह कोशन मैं आपको करा चुका हूं इसको आपको देखना है तो आइधिंग पी आएक्यू का फस्ट यह सेकेंड वीडियो जिसमें मैंने यह आपको अच्छे से एक्स्प्लेइन कर रखा है यह एज का कोशन देखते हैं हम लोग नेस्ट कोशन हुचा फॉलिंग गेंट्री आपको कॉमन बेल्थ गेम्स की बात कर रहा है तो करन का कोशन था इसका अंस्वर था माल्दीब्स तो माल्दीब की लोकेशन हम लोग देखते हैं मौलदीब ओके यहां पर चोटा से आपको आप मैप मिलेगा जिसको हम लोग क्लेetically माल दीब माल दीब बोलते हैं माल दीब बोलते हैं और इसकी राजधानी की बात करेंगे हम लोग तो इसकी राजधानी जो है वो है माले क्या है माले इसकी राजधानी है और माले जो रुपया है यहां की करंसी है माले रुपया यहां की करंसी है मैप पुड़ इधर हो गया ह है यहां पर आपका दीप मालिक यहां पर है तो यह सारी चीजें हैं तो यह पर आपको किस महासागर में तो किस महासागर में आपका हिंद महासागर में नैस्ट को शना है एड कैसे Rider होता है तो एड का फॉर्फार्म जानते हैं तो ये जर्नलीस का अंसर था आप ब्लड ट्रांस्फूजन होता है है acquired immunodeficiency syndrome acquired immunodeficiency syndrome तो सबसे पहले देखते हैं कि AIDS कैसे होता है एक मनुष्य के अंदर सबसे पहले आपको HIV होगा HIV एक वाइरस है यह रिट्रो वाइरस है रिट्रो वाइरस रिट्रो वाइरस होता है जो RNA का तो बना ही होता है लेकिन उसके आसपास जो है वो तो होती है है कुछ एक प्रोटेक्टिंग लियारस होती है यह है वह इंदर वनकर कर देगा हमारी इनको बहुत ही ज्यादा हो जाएगी और उसके बाद हमको क्या होगा सबղ KL7 मैं इन्सान कहा मरता है इंसान इसी बीट के स्टेज में मर जाता है मिन्मृम्णित्य इतनी इस फकी को स Idee में मरें गते हैं जरेंसान कोई इसालच को इस व Genius प्कोई कने होगे इसनी भीफ हो जाएगे कि छोटी मुटी आपके अंदर वाइरस भी आएंगे तो वह चीज आपको मौत के रहा तक ले जा सकते हैं तो यहां पर ही लोग क्या करते हैं मर जाते हैं एट से बहुत ही कम लोग मरते हैं तो यहीं पर जीडाविन नाम की दवाई आती हैं क्या नाम है यह सारा प्रोशस था 8 होने कब और हम कैसे पता करेंगे हमको हुआ है तो इसके लिए टेस्ट होता है का नाम है यसाते इसकर नहीं होता इसके बाद कर दो होता है तब लागे कोई है चाहिश कैसे होता तो एड्स होने की कारण है जैसे नीडल साव अगर जैसे स्वीच जो है एक डॉसरी स्रिंज दो लोग में यूज कर दे तो यह सारे कारण है सेक्ष्ट्र लिलेशन भी इसके कारण है तो यह सारी चीजों से एड्स होता है नेश्ट कोश्चन हम लोग देखते हैं कशरान के इसका पहले उसको संख्या इसके आसपास संख्या यून पहले तो यह आपको पता चल जाएगा अलसर किया जा जाएगा यानि हम रूट क्यू इसको हम लोग लिख सकते हैं 63 क्या लिख सकते हैं 63 उसके बाद क्या देख़ा प्लस 57 का वर 56 का वर यानि प्लस 56 यानि इसको भाग किससे क्या गया है साथ से क्या गया है तो साथ पुम लोग उपर से हम राट देंगे तो यह आजाएगा और अगर हम इसे solve करेंगा यानि 8 को 56 क्यों लोग multiply करके फिर इसमे 63 एड करेंगे तो अंसर हमारा जाएगा फोर 57 यह हमारा का अंसर आ जाएगा एक सिकंड जड़ा रोकिए आप लोग है कि नमबर 21 है आपको 20 नमबर का भी कोश्चन करा चुका हूं कोश्चन नमबर 21 क्या है कि कोश्चन नमबर 21 है सम आप थ्री नमबर